बिहार विधानसभा चुनाव का बिगुल बजने से पहले कई योजनाओं को समय से पूरा करना बहुत जरूरी है। उद्घाटन और शिलान्यास के साथ निरीक्षण का दौर भी शुरू हो चुका है। इसी कड़ी में मुख्यमंत्री ने अपने ड्रीम प्रोजेक्ट बिहटा सरमेरा एसएच अठहत्तर एवं पटना रिंग रोड प्रोजेक्ट का निरीक्षण करने पटना जिला के बिहटा कन्हौली गांव पहुंचे, जहां पर उन्होंने पथ निर्माण मंत्री नंद किशोर यादव के साथ बिटेश्वर मेला एवं पटना रिंग रोड प्रोजेक्ट अधिकारियों के साथ निरीक्षण किया। उन्होंने निर्माण कार्य का भी जायजा लिया। जानकारी के मुताबिक बिहटा सरमेरा एसएच अठहत्तर पथ जो बिहटा के कन्हौली से सीधे नालंदा पहुंचेगी, जिससे आरा बक्सर की ओर से आने वाले लोगों को पटना नहीं आना पड़ेगा। दक्षिण बिहार के लिए सुगम एवं आसान रास्ता बन जाएगा। साथ ही पटना रिंग रोड प्रोजेक्ट का एक हिस्सा बिहटा सरमेरा भी है, जो पटना होते हुए मनेर के शेरपुर से कटकर कन्हौली में जुड़ जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को एनएचएआई के अधिकारियों ने रूट मैप दिखाया। गौरतलब है कि बिहटा के सरमेरा रोड का काम लगभग पूरा हो चुका है, जिसका विधिवत उद्घाटन सीएम ने पिछले हफ्ते वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से की थी। नौबतपुर और बिहटा के बीच में अभी भी लगभग 14 किलोमीटर तक के सड़क का काम नहीं हो पाया है, जिसे जानने के लिए मुख्यमंत्री ने आज बिहटा से नौबतपुर और उसके आगे तक का निरीक्षण किया। पटना रिंग रोड भी इसी में आकर मिल जाएगी, जिससे पटना में ट्रैफिक का बोझ कम होगा। ये सड़क पटना के थर्ड बाईपास कहा जाएगा। पटना रिंग रोड मुख्यमंत्री का ड्रीम प्रोजेक्ट रहा है। निर्माण विभाग के मंत्री नंदकिशोर यादव, पटना जिलाधिकारी कुमार रवि, पटना प्रमंडलीय आयुक्त संजय अग्रवाल एवं पथ निर्माण विभाग के तमाम अधिकारी एवं स्थानीय पद निर्माण विभाग के मंत्री नंदकिशोर यादव, पटना जिलाधिकारी कुमार रवि, पटना प्रमंडलीय आयुक्त संजय अग्रवाल एवं पथ निर्माण विभाग के तमाम अधिकारी एवं स्थानीय पदाधिकारी भी मौजूद थे। Bureau report, SDF news, Patna.